नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का StudyGlows पर। दोस्तों आज हम लोग कुछ रूट कॉज के बारे में जानेंगे कि आखिरकार Syria के अंदर अभी ये गृह युद्ध जो है वो क्यों छिड़ा हुआ है, आखिरकार ये एचटीएस के लड़ाके कहां से आ गए हैं और इन्होंने हाल ही के अंदर तीन शहरों पर कब्जा क्यों कर लिया है। हम लोग जानेंगे कि 2011 से लेकर अब तक ऐसा क्या इंबैलेंस की कंडीशन बनी हुई है कि Syria जो है वो एक ऐसी धरती बन चुका है जहां पर अंतर्राष्ट्रीय यानी कि दूसरे देश जो है वो आकर यहां पर लड़ते हैं और इसको एक ऐसी धरती बना दिया है कि सभी यहां पर अपनी ताकत का आजमाइश कर रहे हैं। Syria के बारे में हम लोग जानेंगे कि आखिरकार Syria के अंदर ऐसा क्या है कि ईरान, यहां तक कि रशिया, यहां तक कि यूएसए, टर्की वगैरह सभी जो है वहां पर इंटरेस्ट ले रहे हैं और उन्होंने कई बार कोशिशें की है लेकिन अब तक वहां पर शांति स्थापित नहीं हुई है। रिसेंटली एक नए हीरो की वहां पर एंट्री हुई है और वो हीरो जो है वो अब वहां पर तहलका मचा रहा है। रिसेंटली कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि अब उसको मार गिराया गया है। जानेंगे हम लोग कि आखिरकार वो व्यक्ति कौन है और कैसे जो है आजकल Syria के अंदर जो है ये गृह युद्ध छिड़ा हुआ है। तो Syria के अंदर रिसेंटली भारत के द्वारा एडवाइजरी जारी की गई है कि कोई भी विदेश यात्रा ना करे और जो भी कोई विदेश यात्रा करता है तो वो वहां पर संभल कर जाए। नब्बे हजार भारतीय आज Syria के अंदर रह रहे हैं। उनके लिए एडवाइस है कि आप जल्द से जल्द Syria को छोड़ दें और कोई भी भारत से Syria के अंदर ट्रेवल ना करे। ये एडवाइजरी जारी कर दी गई है। दोस्तों रिसेंटली क्या हुआ है? रिसेंटली हुआ है कि Syria के अंदर एक आर्मी है जिन्होंने बेसिकली हम लोग विद्रोही कहेंगे, आर्मी नहीं कहेंगे, विद्रोही कहेंगे। उन विद्रोहियों ने क्या किया है, आर्मी को हरा दिया है, ऐसा हम लोग कहेंगे। लेकिन कैसे हुआ है हम लोग थोड़ा सा सीरियल ऑर्डर के अंदर समझेंगे। Days after Syria's military opposition command launch a fresh offensive, seize the country's second largest city of Aleppo. Aleppo बहुत बड़ा शहर है, जबकि Syria की जो कैपिटल है दमिश्क, वहां तक वो विद्रोही गुट जो है वो पहुंच रहे हैं। एचटीएस के लड़ाके जो है वो पहुंच रहे हैं। ये एचटीएस क्या है अभी मैं आप लोगों को बताता हूं। लेकिन रिसेंटली भारत के द्वारा एक हेल्पलाइन नंबर जो है वो भी जारी किया गया है और एक वेबसाइट जो है वो भी जारी की गई है, मेल आईडी वगैरह तमाम चीजें जारी की गई है कि अगर किसी को भी दिक्कत आती है तो वो यहां पर कॉन्टेक्ट जो है वो कर सकता है, उनको पूरी हेल्प की जाएगी। आप लोग हमारे हंड्रेड डेज के चैलेंज साथ में जरूर जुड़िए। लेवल थ्री स्टार्ट हो चुका है। हम लोग आपके गोल्स को लेकर फोकस कर रहे हैं कि कैसे आप अपने टारगेट्स तक पहुंचेंगे। लाइफ के अंदर जो डिस्ट्रैक्शन है, फोकस है, उसको कैसे डिस्ट्रैक्शन को कम करें, फोकस को इंक्रीज करें। और अभी डिस्काउंट काफी चल रहा है, फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है, थ्री डबल नाइन के अंदर ये पूरा का पूरा कोर्स हंड्रेड डेज का चैलेंज आप लोगों के लिए अवेलेबल है। देखिए Syria है। Syria को अगर आप लोग देखेंगे तो एक तरफ मेडिटेरियन सी जो है इससे लगता है, लेबनान जो है इसका एक नेबरिंग कंट्री है। Syria एक बहुत बड़ा देश है, लेकिन अभी एक अंतर्राष्ट्रीय ठिकाना बना हुआ है जहां पर सभी लोग अपनी आजमाइश कर रहे हैं अपनी ताकत का। दमिश्कस जो है ये इसकी कैपिटल है। देखिए दमिश्कस Syria के साउथ के अंदर स्थित है, जबकि अलेप्पो शहर यहां पर स्थित है। काफी दोनों के बीच में डिस्टेंस है, लेकिन फिर भी इतना डिस्टेंस होने के बाद भी बहुत सारे शहर जो है वो लड़ाकों ने यहां पर कब्जा लिए हैं और दमिश्कस पर अब उनकी रवानगी जो है वो बढ़ चुकी है।
रिसेंटली एचटीएस, जिसको हम लोग कह रहे हैं कि हयात हयात अल जो है वो यहाँ पर एक बहुत बड़ा लड़ाका अभी ग्रुप बना हुआ है जिसने अलेप्पो, हमा और दारा इन तीनों शहरों पर कब्जा कर लिया है। दारा रिसेंटली कब्जा किया गया शहर है और दमिश्क जो है वो यहाँ से केवल और केवल 90 किलोमीटर दूर है। अब वो दमिश्क की तरफ बढ़ रहे हैं। तो एचटीएस है कौन, इनके बारे में एक बार हम लोग देख लेते हैं। देखिए बेसिकली ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं ये विद्रोही गुट का है। मैं थोड़ा सा आपको सीरियल ऑर्डर के अंदर बताता हूं कि कैसे क्या हुआ है, क्या सिनेरियो रहा है। देखिए 2011 के अंदर अरब रिवोल्यूशन हुआ था, अरब की क्रांति हुई थी। तब से ही ये था कि बशर अल असद की जो सरकार है उसको वहां से हटाया जाए और हटाने के बाद दूसरी सरकार जो है स्थापित की जाए वहां पर। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि बशर अल असद की सरकार को रशिया से जो है वो हेल्प मिलने लगी ताकि वो विद्रोही गुटों के साथ में लड़ सके। यहां तक कि ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड जो है वो भी Syria के अंदर तैनात हैं। इसके बाद में एंट्री होती है 2014 के अंदर आईसिस की, जो कि एक इस्लामिक ग्रुप है, और वहां पर आने के बाद, Syria में आने के बाद उन्हें बहुत ज्यादा जो है तबाही मचाना शुरू कर दिया, लोगों पर अत्याचार करना शुरू कर दिया। अब एक, एक, एक ऐसी आत्मा जो है जागती है, और वो आत्मा कौन होती है? यूएसए। यूएसए को लगता है कि Syria के अंदर जो अत्याचार हो रहा है आईसिस के कारण, इसलिए हमको आईसिस को वहां से उखाड़ कर फेंकना होगा, वहां से उसको हटाना पड़ेगा। अब वो आईसिस को हटाने के लिए वहां पर जो कुर्दिश लड़ाके थे उनका एक ग्रुप बनाता है और ग्रुप बनाकर वो Syria के अंदर उनको उतारता है और वहां से वो आईसिस को भगाने के अंदर जो है कुछ हद तक कामयाब भी हो जाते हैं। तो यूएसए को वहां पर एक सफलता मिलती है कि आईसिस जो ग्रुप बना हुआ था, गुट बना हुआ था, उसको वहां से वो बाहर निकालने के लिए कामयाब रहता है। लेकिन अमेरिका के द्वारा जो ग्रुप बनाया गया था, जो कि लड़ाके थे, कुर्दिश लड़ाके थे, इसका विरोध टर्की करता है। टर्की ये कहता है कि जिस ग्रुप को यूएसए ने बनाया है वो बेसिकली एक आतंकवादी है, वो टेररिस्ट का ग्रुप बनाया गया है। इसी बात को लेकर जो है वो टर्की और अमेरिका के बीच में भी जो है विरोध होता है, दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट में भी आ जाते हैं। अब ये जो कुर्दिश सेना बनाई गई थी, यही कुर्दिश सेना जो है वो धीरे धीरे क्या करती है कि वहां की जो बशर अल असद सरकार है इसका समर्थन जो है वो करना शुरू करती है। अब एक्चुअली में क्या होता है, अब एंट्री होती है रशिया की। रशिया बशर अल असद की सरकार को यह कहता है कि हम आपको वेपन्स देंगे, हम आपको मिलिट्री देंगे, आप खुद जो है वो इनके साथ में लड़िए और इनको बाहर कीजिए। ठीक है, टर्की जो है वो अब कहीं ना कहीं ये चाहता है कि वहां पर जो कुर्दिश लड़ाके लड़ रहे हैं इनको वहां से बाहर किया जाए। मतलब ये पूरे देशों के लिए, चाहे यूएसए की बात करें, रशिया की बात करें, ईरान की बात करें, टर्की की बात करें, तो उनके लिए एक जंग का स्थल जो है वो बन चुका है। सभी लोग जो है वो अपनी आजमाइश वहां पर कर रहे हैं। अब यहां पर एक्चुअली में अभी जो कंडीशन बनी हुई है वो मैं आपको बताता हूं। 2020 के अंदर रशिया और टर्की के बीच में सीज फायर होता है कि इस भूमि के ऊपर, इस जमीन के ऊपर अब कुछ भी जो है वो लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, हम लोग शांति से रहेंगे।
तो बशर अल असद की सरकार जो है वो यूँ की यूँ बनी रहेगी और शासन जो है वो चलता रहेगा। इसी के पैरेलल बहुत सारे ग्रुप जो है छोटे छोटे ग्रुप बनना शुरू होते हैं और इसी में एंट्री होती है एचटीएस की। एचटीएस ग्रुप जो है वो अलकायदा से काफी प्रेरित है। आपने, आप लोगों ने ओसामा बिन लादेन का नाम सुना होगा। ओसामा बिन लादेन का जो अलकायदा है उसी से काफी हद तक प्रेरित है ये एचटीएस ग्रुप, जो कि अभी आ, Syria के अंदर काफी आ, जो है वो अभी चर्चित है। एचटीएस ग्रुप और छोटे मोटे और ग्रुप ने रिसेंटली जो है आज से तीन चार दिन पहले एक अलायंस बनाया और अलायंस बनाकर यह कहा कि हम लोग Syria के अंदर जो आर्मी है इसको यहां से हटाएंगे, और काफी हद तक वो कामयाब भी रहे। ये लगने लगा कि आर्मी जो है वो ठीक ढंग से काम नहीं कर पाएगी, इसलिए आर्मी ने इन्हीं अलायंसेस के साथ में एक समझौता जो है करना शुरू कर दिया। अब ये जो अलायंसेस था जो कि एचटीएस और छोटे मोटे जो ग्रुप्स थे, मिलिट्री जो ग्रुप्स थे, इनके बीच में बनाया गया था। अब ये धीरे धीरे शहरों के ऊपर कब्जा कर रहे हैं और इन्होंने तीन शहरों के ऊपर कब्जा कर लिया है। अब ये बढ़ रहे हैं दमिश्क के ऊपर। अब सेना जो है उनको रोक पाने के अंदर नाकामयाब है, ठीक है, सेना जो है रोक पाने के नाकामयाब है। अब रिसेंटली जब मैं लेक्चर आपको ले रहा हूं उससे कुछ देर पहले की ये खबर है कि जो इनका नेता है, एचटीएस का जो नेता है, इसको मार गिराया गया है। अब मारेगा कौन? बशर अल असद की सरकार जो है वो इनको मारेगी। लेकिन आर्मी जो है वो कहीं ना कहीं प्रयास तो कर रही है कि इनको बाहर किया जाए। और इसी बीच में भारत की तरफ से एक एडवाइजरी जो है जारी कर दी जाती है कि भारत के जितने भी लोग हैं, लगभग नब्बे हजार लोग जो है वहां पे थोड़ा एहतियात बरतें। इन्होंने एचटीएस वालों ने वहां के जितने भी फाइटर जेट्स हैं, वैसे ही इसकी माली हालत चल रही है, इस फिर भी इसके ऊपर जो है वो कब्जा कर लिया है। ठीक है, यहां पर देखिए पीछे एक फोटो लगी हुई है, अगर आप लोग को दिख रही है, ये बशर अल असद की ही है। वहां पर लड़ाके जो है वो ओपन फायर कर रहे हैं, किसी को कोई फर्क जो है वो नहीं पड़ रहा है। ठीक है, देखिए ये जो लोग हैं वो एचटीएस के ही लोग हैं, वहां का जो विद्रोही ग्रुप है उसके लोग हैं, और ये सीधे सीधे अब धीरे धीरे जो है नब्बे किलोमीटर दूर दमिश्क की तरफ बढ़ रहे हैं। इन्होंने रिसेंटली जो है दाहा शहर के अंदर अपना जो एनकॉर्जमेंट है वो किया है। अब ये कैपिटल की तरफ बढ़ रहे हैं। और अब आप इस व्यक्ति के बारे में जो है सुनिए, मतलब ये तो ये ईरान के विदेश मंत्री हैं, अब मोहम्मद अब्बास हैं। इन्होंने कहा कि हमारे जितने भी रेवोल्यूशनरी गार्ड के जो सैनिक तैनात है ईरान आ, Syria के अंदर, हम उनको वापस जो है बुलाना चाहते हैं, वो वापस से अब आने को तैयार हैं। हम लोग जितने भी फ्लाइट्स वहां पर भेजेंगे सभी प्लेन्स के द्वारा अब ईरान के अंदर वापस से लाए जाएंगे रिवोल्यूशनरी गार्ड्स को। लेकिन हाल ही में कुछ समय पहले ही, लगभग सात से आठ दिन पहले ही, यही व्यक्ति जो है वो सी, Syria के अंदर जाते हैं और उनसे वादा करते हैं बशर अल असद की सरकार से कि हम आपको हर संभव प्रयास जो है मदद करेंगे। लेकिन सात दिन के बाद में ही सिनेरियो बदल जाता है और ईरान ये कहता है कि हम अब आपकी मदद नहीं कर पाएंगे। रशिया ने भी ये कह दिया कि हम जो है वो अब Syria की मदद नहीं कर सकते हैं, Syria अब अपने जो हालात हैं इनसे खुद ही निपटे, हम इनकी कोई भी मदद नहीं कर सकते। जबकि पहले रशिया ने जो है उनको वेपन्स दिए थे, उनको आर्मी दी थी, हर जो है उनको पॉसिबल जितना भी मदद थी वो की थी। लेकिन अब रशिया भी जो है पीछे हट गया है, ईरान भी पीछे हट गया है, यूएसए वैसे ही अपने कामों के अंदर बिजी है, इसलिए ईरान को अब ये लड़ाई जो है वो खुद को लड़नी पड़ेगी।
ये व्यक्ति देखिए, इनका नाम है मोहम्मद जुलान। ये व्यक्ति जो है, इनका, इसका जन्म जो है वो 18 1982 के अंदर हुआ था। उन्नीस के अंदर इस व्यक्ति का जन्म हुआ था। लेकिन जन्म ईरान Syria के अंदर नहीं हुआ है। जन्म जो हुआ है वो सऊदी अरेबिया के अंदर हुआ है। सऊदी अरेबिया में जन्म जन्म होता है। इसके पिता जो है वो बेसिकली एक इंजीनियर थे, केमिकल इंजीनियर थे, और उसके बाद में ये व्यक्ति जो है धीरे धीरे अलकायदा से काफी इन्फ्लुएंस होता है और अलकायदा को ज्वाइन भी कर लेता है। लेकिन 2006 उसके बाद में धीरे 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 ये अपना ही ग्रुप जो है बनाना शुरू कर देता है। अलग अलग कंट्रीज के अंदर जाकर ये अपनी शरण जो है वहां पर देशों में रहना शुरू करता है। बहुत बचता बचाता ये जो है वो Syria के अंदर पहुंचता है। अब रिसेंटली इसने क्या किया है कि इसने इस ग्रुप को हेड करना शुरू कर दिया और ये कहा है कि हम लोग बशर अल असद की सरकार को यहां से हटाएंगे और इसके दूसरी जगह हम लोग अपने जो ग्रुप है उसको वहां पर स्थापित करेंगे, वहां पर एस्टैब्लिश करेंगे। तो ये जो मोहम्मद जुलानी है ये अब वहां की सेना से, वहां की आर्मी से जो है वो टक्कर ले रहा है और इसी बीच जो है तीन शहरों के ऊपर इन्होंने कब्जा कर लिया है। अभी रिसेंटली की न्यूज थी कि ये मोहम्मद जुलानी जो है इसको अब मार गिराया गया है वहां की आर्मी के द्वारा। ऐसी न्यूज है, कंफर्म नहीं है अभी तक, ठीक है ना। तो अब ये Syria के अंदर चल रहा है। तो, तो Syria को देखिए, आप Syria ले लीजिए, अफगानिस्तान ले लीजिए, ये पूरा का पूरा मिडिल ईस्ट जो है ये एक युद्ध का मैदान बना हुआ है, खासतौर पर रशिया और अमेरिका के लिए, क्योंकि दोनों अपनी वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं कि आखिरकार ज्यादा पावरफुल कौन है। तो इसी बीच में जो है वो अब Syria के अंदर ये जो गृह युद्ध था वो और ज्यादा आगे बढ़ जाता है। तो अब देखना होगा कि दमिश्क के ऊपर ये लोग जो है वो कब तक पहुंचते हैं और Syria के अंदर अब जो है हालात काबू पाने वाले नहीं हैं। Syria के अंदर बड़ी उथल पुथल जो है वो देखने को मिलने वाली है। तो देखिए ये जो इंबैलेंस की कंडीशन है वो मिडिल ईस्ट के अंदर खास तौर पर हम लोग कहें कि यूएसए और रशिया की देन है, इन दोनों ने मिलकर जो है पूरे के पूरे मिडिल ईस्ट को जो है वो इंबैलेंस की कंडीशन में लाकर खड़ा कर दिया है। दोस्तों आप लोग हमारे 100 डेज के चैलेंज साथ में जुड़ सकते हैं। लेवल थ्री स्टार्ट हो चुका है, प्राइसेस काफी कम कर दी गई है। थ्री डबल नाइन के अंदर पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल है। हसलर्स के लिए है, जो वाकई में जिंदगी के साथ में हसल करते हैं उनके लिए कोर्स अवेलेबल है। तो आप लोग जरूर इसको ज्वाइन कीजिएगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।